हाई गाईज वेलकम टू क्वेशन बैंक्रियाफ्ट आज की वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ हमारा लक्षमी पूजन यानि की इस दिवाली हमने गनीश जी और लक्षमी माता की पूजा किस तरीके से की वो आज में आपको दिखाऊंगी पूजास्तान को हमने कैसे डेकोरेट किया वो भी मैं आपको दिखाऊंगी साथ में गाईज मेरे पूरे कंप्लीट होम डेकोर जो हमने किया था दिवाली के लिए उसका वीडियो कली मैंने पोस्ट कर दिया था जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल एंड गाईज अपकमिंग सीरीज के लिए भी मैं आपको इंफॉर्म करना चाहूंगी कि अपकमिंग वीडियो हमारे लड़ गोपाल जी की विंटर ड्रेस के रिलेटेड होने वाले हैं तो आप लोग तो यही सुनके बहुत एक्साइटेड होगे होगे तो चलिए आज का वीडियो भी इसी एक्साइटमेंट के साथ स्टार्ट करते हैं सबसे पहले जो भी मैंने आपको दिखाया वो हमने एक छोटी सी रंगोली बनाई थी स्टेस के उपर हैपी दिवाली लिखा था दोनों तरफ लीव बनाई और एक दिया बनाया एम्टी घी के डबबे को डेक इस पर मैंने और भी चीज़े अरकी हैं वैसे जो आगे आपको विडियो में देखने को मिलेगा दिये वगरा बहुत कुछ उमने इनमे आड किया था अब यहां पर मेरे भाईया इस तरीके से दियो को लगा रहे हैं जगा जगा पर दियों से हम अपनी घर को सजा रहे हैं और यह मैंने इस तरीके का एक रंगोली टाइप का बनाया था, वाइट और रेड कलर से, जिसमें हमने एक लोटस बनाया था एकदम बीच में, इस पर भी हम दिया रख रहे हैं, और यह बहुत ही जादा सुन्दर लग रहे हैं, और यह भी एक इस तरीके की डेकुरेटिव थाली है, जिसके सेंटर पे हमने यहाँ पे दिया प्लेस किया है, और यह है हमारी गाय माता, जिनको मैंने स्टेश के उपर लगा के, इस तरीके से बैक साइड में, यह दिखें यह दियों का पुरा लगाया है तो मैंने यह random कुछ pictures भी click किये थे और मैंने यह videos भी shoot किये हैं तो सब को compile करके मैं आपको दिखा रही हूँ अब यह next guys मेरे पास एक इस तरीके का pot था कुछ इस तरीके की shape में इसको मैंने यहाँ पर decorate किया था colorful flask बना के acrylic paint से और इसके अंदर foam flask का bunch डाल के मैंने इसको stairs पे लगा दिया तो आप भी इस तरीके की चीजे बना के अपनी cd वगेरा जो हैं या घर का entrance है उनको decorate कर सकते हैं यह एक है पिकॉक दिया जो हमने रिलिंग की sites पे लगाया था और मैंने handmade चीजें plus कुछ चीजें जो market से खरी दी थी सबको compile करके अपना घर सजाया है और काफी जादा satisfied हूँ मैं हर चीज से बहुत अच्छा लगा मुझे सारा कुछ अब finally हम करेंगे हमारे kana जी के दर्शन तो यह है मेरे दोनो handmade लड्डू पायल जी जिनको मैंने यहाँ पोशाक पहना कर सिंघासन पर बिठाया है देखे कितने जादा क्यूट लग रहे हैं इनसे तो मेरी नजर ही नहीं हट रहे थी बस मन करा था पूरे टाइम में इनको ही देखती रहू और साथ में यहाँ पे हमने इनके पास गाइव अगरे लगाएं हैं टॉइस और मैंने यह पॉट में फ्लार डाल की इस तरीकी से लगाएं है ना मटकी एक के उपर एक रखते हुए यह मटकियां भी मैंने आपको जन्माष्ट में के टाइम पर डेकोरेट करनी सिखाएं थी और इनका जन्माष्ट में डेकोरेशन पर भी हमने काफी यूस किया था और इसमें मैंने फॉम फ्लावर्स का बंच डाल दिया तो यह और भी अच्छा लग रहा है अब नेक्स्ट यहाँ पर मैं आपको पूजास्तान का डेकोरेशन दिखा लेती हूँ तो एक तो यह हैंगिंग है जिस पर ओम बना हुआ है और इसके साइड्स पर यह गायतरी मंत्र लिखा हुआ है काफी ज़्यादा सुन्दर है यह अब इसके पास यहाँ पर हैंडमेड चानल स्टाड़ भी नी किय था जो पिंग आफ तक तुट्वाय画 नहीं किया था तो इस टाइम पर इतना समान नहीं होता था तो हम एसी तरीकी से यहों जोगार मेंद चीज़े बनाया करते थे कोशिश करते थे कम कमसमान में अछी चीज बनाने का तो यहां पर हमने वॉल पर कलश वगरे भी लगाएं आपके स्वास्तिक लगाएं के दोनों साइद पर कलश लगायें तो यह पूजा रूम का पूरा पूजास्टान का वॉल है अब next यहाँ पे मैं आपको कुछ पूजा की preparations दिखा देती हूं की क्या क्या किया था तो यहाँ पे यह सारी तयारिया मेरी ममी ने और मैंने मिलके करी हैं तो यह चौकी है पूजा के लिए यहाँ पे हमने पांच स्वास्तिक और माता की चरण पदुका वगेरे लगाएं हैं आगे की तरफ हमने यह coins बनाये हैं 21 यह white और red एक तरह का color होता है इससे बनाया है और यह अश्टदल कमल पास में रखा है पूजा के थाली रखी है और सारी जरुत की चीजें जो पूजा में यूज में आएंगी वो सब कुछ यहाँ पे रखा हुआ है तो यह दिवाली पूजन का पूरा एक सेट आता है जिसमें सारी की सारी जरुत की जो चीजें होती है जो पूजा में यूज में आती है वो सारा कुछ होता है यह नोटबुक और बाकी भगवान जी के लिए प्रशाद है और गाईज अब मैं आपको एक और सुन्दर सी चीज दिखाती हूँ जो मैंने पूजा के लिए डेकॉरेट करी है वो भी मैं आपको दिखा देती हूँ यहाँ पर यह जो आप दो पॉट्स देख रहे हैं यह हमने गनीश जी और लक्षमी जी के बोग रखने के लिए डेकॉरेट किये हैं तो यहाँ पर मैंने इसके उपर बहुत ही कलरफुल से लोटस वगेरा बनाये हैं काफी जादा सुन्दर डेकॉरेट किया है गाईज मु में उपर ही उपर दिया हुआ है गाईज तो उसको आप जाके सब्सक्राइब कर लिजेगा चौकी लगाई उसके उपर हमने लाल कपडा लगाया यह तर्बूज रखा है मातालक्षमी गनेश जी इनकी हमने फोटो लगाई है तर्बूज पे मेरे पापा यहाँ पे स्वास बताईएगा जरूर और यहां पर अब हम फ्रूट्स का भोग लगा रहे हैं यह चार शेल्फ का एक होता है उसमें भी अमने प्रशाद रखा है दो जो मैंने लोटस बना की पॉट डेकुरेट किये थे उसमें भी प्रशाद रख दिया है यह गनेश जी को जुनेएँ और स चड़ाई है वस्तर के तोर पे ममी ने धनिया काला है एक बाउल में यहां पर इस तरीके से सब भोग वगरे लगा रहे हैं टर्मरिक भी रख दिया है हल्दी अखंट जो जला रहे हैं तो गाईज यह इतना स्पेशल सा फेस्टिवल दिवाली आपने कैसे अपने फामिली के साथ सेलिब्रेट किया किस तरीके से इंजॉय किया इसके बारे में आप मुझे कमें जरूर पताईएगा और लड़ू गॉपाल जी का शिंगार आपने कैसे किया इसके बारे में भी जब भी आप लोग मुझे लड़ू गुपाल जी की शिंगार की फोटोस बेजते हैं मुझे बहुत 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 जादा अच्छा लगता है तो गाइस आप लोग मेरे इंस्टाग्राम का लेंग मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है रादी रादी